तो फाइनल दोस्तों, maruti suzuki swift cng के पावर फिगर्स ऑनलाइन लीक हो गए हैं। साथ में इसमें आपको लेटेस्ट वाला ड्यूअल जेट इंजन नहीं मिलने वाला है cng के साथ, तो आपको कौन सा इंजन मिलेगा और साथ में cng में कितनी पावर प्रोड्यूस करने वाले हैं, सारे डाउट्स इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं। तो मेक श्योर ये वीडियो पूरी देखना। तो दोस्तों इंजन की बात करते हैं पहले। तो दोस्तों आपको लेटेस्ट इंजन नहीं मिलने वाला है, जो ड्यूअल जेट है 90 bhp वाला, वो आपको नहीं मिलने वाला है। इसमें आपको पुराना वाला ही 1.2 लीटर VVT petrol engine मिलने वाला है, जो कि 4 सिलेंडर है और जो 82 bhp की पावर पेट्रोल मोड में प्रोड्यूस करता है। तो बात करते हैं cng में कितनी पावर प्रोड्यूस करेगी। तो दोस्तों cng में ये 72 PS की पावर प्रोड्यूस करने वाली है और साथ में टॉर्क की बात करें तो 95 न्यूटन मीटर का ये टॉर्क प्रोड्यूस करेगी। तो दोस्तों cng के हिसाब से ये काफ़ी अच्छी पावर है। जैसे कि आपको पता है वैगनआर और cng में 58 bhp की पावर cng में प्रोड्यूस करती है, लेकिन ये 72 bhp की पावर प्रोड्यूस करेगी, जो बहुत अच्छा है गाइस। जो आपको पेट्रोल और cng का डिफरेंस आपको पता ही नहीं चलेगा, इसमें आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस इसमें मिल जाएगा। और माइलेज की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको बहुत अच्छा 30 प्लस का माइलेज हाईवे पर मिलेगा और सिटी में एसी लगाने के बाद भी 25 प्लस का आपको इसमें माइलेज मिलने वाला है, जो कि स्विफ्ट लवर्स के लिए बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि आज पेट्रोल के प्राइसेस बहुत हो गए हैं, तो इसीलिए सभी लोग cng की तरफ जा रहे हैं और maruti suzuki भी कंपनी फिटेड cng लाने वाली है swift cng में। तो बस इतना ही था आज के वीडियो में, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.